नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका lawve it के एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है आकाश, मैं साउथ कलकत्ता law कॉलेज के थर्ड ईयर में पढ़ता हूँ और ये है homicide series का पहला वीडियो। इस सीरीज के सारे वीडियोस एक ही साथ में अपलोड कर दिए गए हैं, तो feel free to binge watch. Anyways, जो सीरीज का स्ट्रक्चर है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और यहाँ पे प्लेलिस्ट भी लिंक्ड है, तो आप चाहे तो किसी पर्टिकुलर वीडियो में अगर जाना चाहते हैं तो वहां से जा सकते हैं, नीचे या ऊपर से। लेकिन अगर homicide का ऐसा कंसेप्ट समझना है तो मैं सजेस्ट करूंगा एक भी वीडियो स्किप ना करें। तो इस सीरीज का फोकस पॉइंट रहेगा culpable homicide और murder के डिफरेंस को समझना, और उस डिफरेंस को समझते हुए ही हम इनसे रिलेटेड बाकी जो भी चीजें हैं उनको समझ लेंगे। इतना इंपॉर्टेंट है ये डिफरेंस इस पूरे चैप्टर के लिए। लेकिन क्यों इंपॉर्टेंट है ये डिफरेंस इतना? आप इन दोनों को जानते हैं, यह है और यह है। मेरे लिए बचपन में इन दोनों को अलग करना एक स्ट्रगल था और इस स्ट्रगल में मैं अकेला नहीं हूं ये पता चलता है इससे। 90s kids. Anyways, इस चीज को रिलेट करते हैं हमारे टॉपिक से। अगर culpable homicide ट्विंकल खन्ना है तो murder रवीना टंडन है। They look almost similar in the first glance, लेकिन आप थोड़ी सी ध्यान से अगर देखेंगे तो they are two completely different concepts. इसी डिफरेंस को आज हम समझेंगे ताकि इन फ्यूचर आप कभी भी culpable homicide और murder को लेके ऐसे कंफ्यूज ना हो। Okay, so first things first, homicide इसका क्या मतलब है? Homicide एक लैटिन शब्द होमिसिडियम से डिराइव्ड है, which again can be divided into two parts, homos मतलब ह्यूमन और सीडियम मतलब the act of killing. तो homicide का मतलब निकलता है एक इंसान के द्वारा एक दूसरे इंसान का hatya या कत्ल होना। अब आते हैं culpable वर्ड पे। <laughs> कहता है English is a borrowed language, क्योंकि इंग्लिश में आपको जितने दूसरे भाषाओं से इंस्पायर्ड वर्ड्स मिलेंगे वो शायद किसी और भाषा में नहीं मिल सकते। हाँ, मतलब पूरे धरती को कॉलोनाइज करने का कुछ तो इफेक्ट होगा ना। एनीवेज, कल्पेबल एक स्पेनिश वर्ड कुल्पा से डिराइव्ड है जिसका मतलब है गिल्ट। तो culpable homicide इसका मतलब निकलता है a homicide for which one can be made guilty और लायबल, एक hatya जिसके लिए hatya करने वाले को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसी बेतुकी बात है, अगर किसी ने hatya किया है तो ऑब्वियसली उसके लिए जिम्मेदार है, इसके लिए एक अलग से टर्म लाने की क्या जरूरत है? वेल then think again, क्या हमेशा हम एक hatya करने वाले को जिम्मेदार मानते हैं? जी नहीं। hatya एक्सक्यूजेबल और जस्टिफाइबल भी हो सकता है और लीगली ऐसा हो सकता है। आप एक एनकाउंटर का एग्जांपल ले लीजिए। अगर एक पुलिस एनकाउंटर में एक क्रिमिनल किसी पुलिस ऑफिसर के हाथों मारा जाता है तो क्या वो hatya नहीं है? क्या वो homicide नहीं है?
बिल्कुल है, लेकिन यहाँ पे वो homicide excusable है आईपीसी धारा 79 के तहत, जो लॉफुल अथॉरिटी में किए गए homicide को एक्सक्यूज करती है। आप प्राइवेट डिफेंस का एग्जांपल देख लीजिए। अगर आपको कोई चाकू लेके मारने आ रहा है और खुद को बचाने के लिए आप उल्टा उसे ही मार देते हैं, तो फिर से आपने homicide तो किया, hatya तो किया, लेकिन आईपीसी धारा 97 और 100 के तहत यहां पे खुद को बचाने के लिए आपको ऐसा करना पड़ा, यानी कि प्राइवेट डिफेंस का एक्सक्यूज लेके आप कोई भी लायबिलिटी से बच सकते हैं। ये दोनों थे justifiable homicide का एग्जाम्पल, यानी कि जहां पे homicide या hatya तो हुआ है लेकिन उसे जस्टिफाई किया जा सकता है, यानी कि उसका औचित्य साबित किया जा सकता है। एक और होता है excusable homicide. मान लीजिए एक ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, अब रास्ते में उनके कार का ब्रेक फेल हो जाता है, उनके एंड में कोई गलती या नेग्लिजेंस ना होने पर भी। अब कोई बड़ी दुर्घटना से बचने के लिए वो उस आउट ऑफ कंट्रोल कार को रास्ते के साइड में ले जाके एक पेड़ में क्रैश करवा देते हैं। अब अनफॉर्चुनेटली उस क्रैश में एक इंसान की मौत हो जाती है जो उस कार और पेड़ के बीच में आ गए थे। ये excusable homicide है। यहाँ पे आईपीसी सेक्शन 80 के तहत ड्राइवर साहब खुद को किसी भी लायबिलिटी से बचा सकते हैं, क्योंकि इस पूरे इंसिडेंट में उनके एंड में कोई भी गलती या नेग्लिजेंस नहीं हुई थी, इसीलिए उनके इस क्राइम को, इस जुर्म को एक्सक्यूज किया जाएगा, इस मौत को एक्सक्यूज किया जाएगा। हालांकि देखा जाए तो उस इंसान की मौत डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तो उस ड्राइवर के हाथों में ही हुआ है। तो फिर homicide culpable कब होगा? आईपीसी धारा 299 कहता है कि जो भी कोई किसी की मृत्यु कारित करने की आशा से या फिर ऐसी शारीरिक क्षति पहुंचाने की आशा से जिससे मृत्यु संभाव्य हो, या फिर ये जानते हुए कि ये संभाव्य है कि मृत्यु होगी, अगर कोई कार्य करके किसी की मृत्यु कारित करता है तो वो culpable homicide या आपराधिक मानव वध के अपराध करता है। मुझे सच में लगा था अगर मैं हिंदी में डेफिनेशन पढ़ूंगा और कहूंगा तो ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होगा, मुझे अलग से एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पर शायद भाषा जो भी हो, definitions are definitions are definitions. तो सीधे शब्दों में कहा जाए तो culpable homicide मतलब किसी इंसान को मारने के इरादे से या फिर कुछ केसेस में इरादा ना होने पर भी उसको ऐसा कोई बॉडीली इंजुरी पहुंचाना जिससे उसकी मृत्यु संभाव्य हो और उससे एक्चुअली उसकी मृत्यु हो जाती है। यानी कि if death is likely to be caused by that injury and death is actually being caused, then it is called a culpable homicide. English law में इसी चीज को manslaughter बोला जाता है। अब इसका एग्जाम्पल हम अभी देख सकते हैं, लेकिन ट्रस्ट मी, एग्जाम्पल से आप culpable homicide की कंसेप्ट को डेफिनेशन से जितना समझे हैं उससे कुछ भी ज्यादा नहीं समझेंगे, क्योंकि culpable homicide को लेके जितने डाउट्स है उसका मुद्दा ही ये है कि कब एक culpable homicide को murder बोला जा सकता है और कब नहीं। ये इनका जो डिफरेंस है यही इस पूरे चैप्टर का मुद्दा है। तो यहां पे क्लिक करके आप अभी अगले वीडियो में जा सकते हैं जहां पे मैं culpable homicide और murder के डिफरेंसेस के बारे में बात कर रहा हूं।
और उन डिफरेंसेस को समझाते हुए ही और वहां पे murder के डेफिनेशंस को और उनका एग्जाम्पल देते हुए मैं ये समझा दूंगा कि किन किन सिनेरियोज पे वो एग्जाम्पल्स, ऐसा क्या सिनेरियो हो सकता था जहां पे वो एग्जाम्पल्स murder नहीं होती पर culpable homicide होता। क्योंकि, और आप ये बात गांठ बांध लीजिए, हर एक murder culpable homicide जरूर होता है, लेकिन हर एक culpable homicide murder नहीं होता। culpable homicide एक बहुत ही ब्रॉड कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब होता है एक होमिसाइड जिसके लिए किसी को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जिसने hatya किया है उसको जिम्मेदार ठहराया जा सकता है लीगली। अब एक culpable homicide जब कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरिया को पूरी करती है, हम तब उसे murder कह सकते हैं। तो लाइक सब्सक्राइब की डील बाद में होगी, यहां पे अभी क्लिक कीजिए और अगले वीडियो में जाइए, वहां पे मैं आपको समझाऊंगा culpable homicide और murder के डिफरेंसेस के बारे में। तो चलिए मिलते हैं वहां पे। टाटा।